इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 89 के बारे में। Article 89 बतलाता है कि जो चेयरमैन होगा और जो Deputy Chairman होगा राज्यसभा का, वो कौन हो सकते हैं और उसका क्या कहानी है, ठीक है। तो एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो ये है कि जो वाइस प्रेसिडेंट होंगे भारत सरकार का, भारत का, तो वही राज्यसभा का चेयरमैन होंगे, ठीक है। एक्स ऑफिशियो चेयरमैन वो होंगे। मतलब कि जैसे अभी वेंकैया नायडू साहब हैं आपके, हम लोगों के भारत के उपराष्ट्रपति, इसलिए एम वेंकैया नायडू साहब ही राज्यसभा के भी चेयरमैन हैं, ठीक है। अब रही बात Deputy Chairman का, तो Deputy Chairman वो होंगे जो कि राज्यसभा में एक मेंबर हो और उनका इलेक्शन होने के बाद उस मेंबर का चुनाव कर लिया गया हो और कहा गया हो कि यही भाई साहब होंगे अपने राज्यसभा का Deputy Chairman, ठीक है। तो वो व्यक्ति राज्यसभा का Deputy Chairman बन सकते हैं। लेकिन मान लेते हैं कि उनका जो सीट है वो वैकेंट हो गया, खाली हो गया किसी भी सिचुएशन में, या तो वो डेथ कर गए या फिर वो अपना पद को छोड़ दिए वगैरह वगैरह, किसी भी सिचुएशन में अगर उनका सीट खाली हो जाता है तो जो राज्यसभा है, राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं वो फिर से अपने में एक अलग आदमी को फिर से चुनेंगे, अलग मेंबर को फिर से चुनेंगे और उनको फिर से Deputy Chairman बना दिया जाएगा नए मेंबर को, ठीक है। तो ये कहानी है अपना Deputy Chairman और चेयरमैन का, जो कि राज्यसभा के होंगे। तो चेयरमैन होंगे वाइस प्रेसिडेंट और Deputy Chairman होंगे राज्यसभा का कोई भी मेंबर जिनका इलेक्शन होके जीत के वो Deputy Chairman बनेंगे, ठीक है। Article 89 बस इतना ही कहता है एंड ये एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल ही था एंड बस इतना ही। And do like, share, comment, subscribe to this channel and thank you very much.